क्या आप Nike के स्फूश लोगो या फिर टिक के पीछे का लॉजिक जानते हैं? आज Nike 200 बिलियन डॉलर से भी बड़ी कमपनी है और इसने CR7 और वर्ल्ड के तमाम ट्लियर्स को स्पॉंसर भी कर रहा है पर क्या आप जानते हैं कि इसका लोगो डिजाइन किया गया था मात्र 35 डॉलर में दरसल 1971 में कैललीन डेविटसन नाम की एक औरत ने ये लोगो डिजाइन किया था और ये लोगो इंस्पार था ग्रीक विक्ट्री गॉड़ेस नाइकी से ये लोगो अचली उनके पंको की तरह दिखता है जो सिंबलाइज करते हैं स्पीड, मुव्मेंट, पार और मोटिवेशन तो अगर आपको ये जानकारी पहले पता नहीं थी तो इस वीडियो को सारे नाइकी लवस के साथ में जादा से जादा शेयर कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल फैक्टिवेशन को सब्सक्राइब कीजिए और मिलते हैं अगली वीडियो में